आपने कभी सोचा है कोई चीता के मुंह से शिकारी निकल जाए तो क्या होगा? या तो शेर के शिकारी भी चकमा दे सकता है क्या? या तो गिद्ध के लिए मुर्गी भी खतरनाक हो सकता है क्या? आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसा ही बहुत ही ज्यादा खतरनाक हमले से रूबरू करवाने वाले हैं इस वीडियो में, जहाँ शिकारी के मुंह से शिकारी बच के निकल जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लिपर्ड वर्सेस पोर्क्युपाइन। लिपर्ड काफी ज्यादा खतरनाक होते हैं, अपने शिकारी को किसी भी कीमत पर छोड़ते नहीं। कभी कभार ऐसे भी हो सकता है कि उसके ऊपर भी बहुत ही ज्यादा भारी पड़ सकते हैं। एक लिपर्ड पोर्क्युपाइन को शिकार करने के लिए उसका रास्ता रोक लेते हैं। वो उसको पोर्क्युपाइन को खाने की खुराक में रहते हैं, बट पोर्क्युपाइन वहाँ से अपने जान को बचा के वहाँ पे निकलना चाहते हैं। पोर्क्युपाइन के शरीर पे बहुत ही ज्यादा कांटे मौजूद होते हैं, या तो कोई भी शिकारी से बचाने के लिए उसको बहुत ही ज्यादा मददगार होते हैं। जब अपने आप को बहुत ही ज्यादा मुसीबत में पाते हैं तब इनके कांटों को ऊपर कर देते हैं और उसके शिकारी बहुत ही बुरी तरीके से घायल हो जाते हैं। लिपर्ड उस पोर्क्युपाइन को शिकार करने के बाद उसको पेट भरना चाहते हैं, लेकिन पोर्क्युपाइन के कांटे हर बार उसको रास्ता रोक लेते हैं। काफी देर बाद हमले के बाद भी लिपर्ड का सफलता नहीं मिलती, लेकिन उसको भी एहसास हो जाता है कि उसके बस के बात नहीं है। आखिरकार लिपर्ड उम्मीद खो देते हैं। अगला नंबर आते हैं लायन वर्सेस बफेलो। लेकिन जंगल के राजा शेर होते हैं, लेकिन शेर को बहुत ही ज्यादा ताकतवर माना जाता है, लेकिन कई बार शेर को भी सवा शेर मिल जाते हैं। एक जंगली बफेलो को हाथ पर टहलते हुए देखकर उसके ऊपर अटैक कर देते हैं। शेर की वार काफी ज्यादा खतरनाक होते हैं। एक ही बार में भैंस की पीठ पर अपने पकड़ बना लेते हैं। खूंखार शेर के हमले की वजह से बफेलो बहुत ही ज्यादा घायल हो जाते हैं और एक जगह पे धक कर बैठने लग जाते हैं। भैंस को भी एहसास हो जाता है कि उसको जान को बचाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, लेकिन कुछ देर बाद ही भैंस के साथी भी आके यहाँ पे पहुंच जाते हैं और शेर के ऊपर टूट पड़ते हैं। उनमें से एक भैंस तो ऐसे लंबे सींग को लेकर इस्तेमाल करने लग जाते हैं और शेर को पटक पटक के फेंकने लग जाते हैं। जैसे कि आप देख के अंदाजा लगा ही सकते हो शेर का क्या हाल हो चुके हैं। इतने खतरनाक हमले होने के बाद शेर भी घायल हो जाते हैं और वहां से भाग जाना सही समझते हैं और वहां से भाग जाते हैं। भैंस के झुंड ने साबित कर दिया कि ग्रुप में रहना काफी ज्यादा मददगार होते हैं। अगला नाम आते हैं हैन वर्सेस ईगल। जब माँ मौजूद होते हैं वहाँ पे बच्चे का हमला हो देखकर अभी माँ का असली चेहरा याद आ जाते हैं। उस माँ के सामने कोई भी ताकतवर जानवर क्यों ना हो या चाहे मुर्गी भी क्यों ना हो, एक मुर्गी उनके बच्चे को लेकर कहीं पे टहलने के लिए आ जाते हैं। तभी उनके ऊपर एक ईगल हमला कर देते हैं और ईगल का हमला काफी ज्यादा खतरनाक होते हैं और उस मुर्गी के बच्चे को खाना बनाना चाहते हैं, लेकिन उस ईगल को ये पता नहीं है उसके माँ के सूरत कैसे है। जब माँ के असली चेहरा सामने आ जाते हैं तब ईगल बहुत ही ज्यादा घबराहट में डर के कोने में छुप जाते हैं और पूरे जोश के साथ हैन बहुत ही ज्यादा लड़ाई करने लग जाते हैं और मुर्गी का हमला को देखकर बहुत ही ज्यादा हैरत में पड़ जाते हैं और मुर्गी के बच्चे के पास उस ईगल को पहुंचने भी नहीं देते मुर्गी। और इन दोनों में बहुत ही ज्यादा खतरनाक मुकाबला हो जाते हैं और इनमें माँ का ही जीत होते हैं। अगला नाम आते हैं गिजल वर्सेस सीता। सीता ने अपने खुराक को मिटाने के लिए एक गजाल को ढूंढ लिया और उसको पकड़ने के लिए बहुत ही जोर से पीछा करने लग जाते हैं। रफ्तार के मामले में गजाल भी कम नहीं है और वहाँ से चीता को पीछा छुड़ाने के लिए काफी जोर से भागने लग जाते हैं, लेकिन गजाल ज्यादा दूर तक नहीं जा पाता और चीता उसे पकड़ने के लिए कामयाब हो जाते हैं। चीता उस गजाल को पीठ में काटने के लिए कोशिश में रख लगा रहते हैं, लेकिन गजाल एक जगह पे रुकने के नाम ही नहीं देता और यहाँ से लगातार चीता को वहाँ से छुड़ाने के लिए कोशिश में लगा रहता है। कुछ देर बाद चीता के बच्चे भी वहाँ पे जाके पहुंच जाता है और अब दोनों मिलकर उस शिकारी को पकड़ने के लिए लग जाते हैं, लेकिन गजाल उसके जान को हाथ धोकर बैठना नहीं चाहता। तभी अपने सींग से बहुत ही ज्यादा खतरनाक हमला कर देते हैं और कुछ ही देर में गजाल बहुत ही ज्यादा खून कर खतरनाक हो जाते हैं। चीता और उसके बच्चों को घसीटते हुए ले जा रहा है। उसके हमले से चीता बहुत ही ज्यादा घायल हो जाते हैं और उसको ये भी एहसास हो जाता है कि और इस गजाल को शिकार करना नामुमकिन है। आखिरकार चीता वहाँ पे घायल होकर खड़े रहते हैं और गजाल को जाने देते हैं। अगला नाम आते हैं लायन वर्सेस हाइना। एक खूनखार शेर को हाइना ने घेर के रखा हुआ है। हाइना सभी मिलकर शेर को शिकारी बनाना चाहते हैं, लेकिन उनमें ये भी एहसास हो जाता है कि ये जंगल का शेर है। उसके ऊपर हमला करने के लिए धीरे धीरे आगे बढ़ने लग जाते हैं और वहाँ पे शेर भी धारने लग जाते हैं। अब हाइना वहाँ से दूर भागने लग जाते हैं, लेकिन शेर के ताकत के सामने हाइना की ताकत कुछ भी नहीं है। लेकिन झुंड में जब हाइना हो तभी बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो जाते हैं। तब शेर के बाद कुछ और ही हो सकते हैं, लेकिन शेर ऐसे मुश्किल देखकर भी वहाँ पे घबराने नहीं लग जाते हैं और वहाँ पे हाइना से लड़ते रहते हैं और हाइना भी शेर के हमले से डरते नहीं। तभी वहाँ पे शेर का एक साथी आने लग जाते हैं और तभी दोनों मिलकर हाइना के ऊपर बहुत ही ज्यादा हमला कर देते हैं और दूसरे शेर को इस तरह हमला देखकर हाइना भी वहाँ से धीरे धीरे भागने लग जाते हैं। दोस्तों, जंगल एक ऐसे जगह है जहाँ पे कभी भी किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है, जैसे कि आपने इस वीडियो में देखा है। अगर आपको इस वीडियो पसंद आया तो लाइक comment करना ना भूलिए और आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा ताकि अपने आने वाले वीडियो सबसे पहले आपसे मिला करे। Thank you for watching, मिलते हैं अगली वीडियो पे।